नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका concept then result पे। मैं हूं Prince Pandey. भाई मेरे, हम लोग पढ़ रहे थे यूनिट वन और यूनिट वन में हम लोग पढ़ रहे थे algebra, और algebra में Topic 1 हम लोग एंड कर दिए हैं जिसका नाम है पार्शियल फ्रैक्शन। भाई मेरे चार दिन से वीडियो नहीं आ रहा था ड्यू टू इलेक्शन, पंचायती चुनाव के कारण चार दिन से वीडियो आपका बंद था, जिसके लिए क्षमा मांगता हूं आप लोगों से। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं type sorry topic two. Topic two जो हम लोग को पढ़ना था वो इसका नाम है determinant and matrix. Determinants and matrix. देखो डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिक्स को हम लोग पढ़ेंगे और बहुत ही बेहतरीन ढंग से पढ़ेंगे, जैसे कि पार्शियल फ्रैक्शन हम लोग पढ़ेंगे। तो डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिक्स सबसे पहले हम लोग देखेंगे मैट्रिक्स, और मैट्रिक्स को देख लेने से क्या होगा कि आपका जो डिटर्मिनेंट होगा वो आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग मैट्रिक्स को स्टार्ट करते हैं। मैट्रिक्स होता क्या चीज है सबसे पहले उसको देखेंगे। मैट्रिक्स, मैट्रिक्स का हिंदी नेम भाई मेरे आव्यूह होता है, आव्यूह, ठीक है। और मैट्रिक्स होता क्या चीज है, तो ये एक अरेंजमेंट होता है। Matrix is an arrangement of m n elements. देखो बता, मैट्रिक्स जो होता है एक तरह का अरेंजमेंट होता है जिसको हम लोग रेक्टेंगुलर बॉक्स या स्क्वायर बॉक्स में हम लोग इसको सजाते हैं। किसको? आंकड़ा या फलन को। देखो भाई याद रखो, मैट्रिक्स हम लोग क्या करते हैं, इसमें रेक्टेंगुलर बॉक्स में हम लोग एलिमेंट को सजाते हैं। जैसे कि दो तीन चार हो गया, कोई आंकड़ा है, कोई इक्वेशन है, जैसे कि दो चर वाला रैखिक समीकरण होता है, उसका भी हम लोग सोल्व मैट्रिक्स के द्वारा हम लोग करते हैं। मैट्रिक्स देखो कहाँ कहाँ पे काम आता है, दो चर वाला रैखिक समीकरण वहां पे भी यूज होता है ये। तो इसमें होता क्या चीज है, matrix is an arrangement of m n number. M n का है इसको भी बताते हैं, m n number of elements, m n number of elements in the form of rectangular box where m is m is equal to number of row. ये रो का होता है वो बताते हैं, एन जो होता है नंबर ऑफ कॉलम्स होता है। तो ये बताते हैं कि रो का होता है, कॉलम का होता है, एलिमेंट का होता है। एलिमेंट मतलब सदस्य होता है, ठीक है। तो इसको चलते हैं हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। डिफिनेशन लिखने वाली चीज नहीं है, बहुत छोटा छोटा चीज है ये सब। मेन कॉन्सेप्ट समझना आपको, गला भी थोड़ा सा बजेंगे है। <coughs> देखो आगे चलते हैं। What is matrix? Matrix is an arrangement of uh, m n elements in the form of rectangular box where m is equal to number of row and n is equal to number of columns. Okay. यहाँ के बाद हम लोग आते हैं matrix. It is denoted by, it is denoted by Capital A B C dot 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 X Y Z कुछ भी, ओके। यानी कैपिटल लेटर से हम लोग इसको डिनोट करते हैं। Matrix, representation of matrix, representation of matrix, matrix को हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, तो उसको एक रेक्टेंगुलर या स्क्वायर बॉक्स बड़ी कोष्ठक में करते हैं हम लोग, या इसको छोटी कोष्ठक में भी कहीं कहीं बुक में आपको मिलेगा। ये क्लियर हो गया। अब देखो ये एम और एन का था उसका कॉन्सेप्ट देखते हैं, तो जनरल फॉर्म ऑफ मैट्रिक्स थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। देखो एकदम बेसिक से बताएंगे, रट्टा वाला चीज नहीं है, एकदम बेसिक से आप लोगों को चलेंगे। General form of matrix, general form of matrix देख भाई, ए से हम इसको डिनोट करो या बी से करो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका फॉर्म जो होता है A I J M into N होता है, जहां हम लोग बोले एम क्या था, एम जो यहाँ पे है वो नंबर ऑफ रो हो गया। ये खाली देखो ध्यान दो, इसको हम अच्छा से बताएंगे एकदम। एन क्या है, नंबर ऑफ कॉलम्स। आई क्या है, ये आईथ रो है, आईथ रो, और ये जे क्या है, वो जेथ यानी जेमी पंक्ति है, जेमी स्तंभ कॉलम्स। ये आईमी पंक्ति, आईमी कॉलम, आईमी जेमी स्तंभ कॉलम्स। देखो भाई, रो का मतलब हिंदी वाले स्टूडेंट पंक्ति होता है और कॉलम्स का मतलब स्तंभ होता है, जो हिंदी से होंगे, ठीक है। इसका फॉर्म होता है एम बराबर क्या होता है, नंबर ऑफ रो होता है, एन नंबर ऑफ कॉलम्स होता है। अब ये रो क्या है, कॉलम क्या है, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो याद करो पचमा और सॉरी बचपन का थोड़ा सा याद करो, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, वही वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा सा याद करो। जब आप लोग प्रार्थना के लिए जब जाते होंगे बचपन में, तो क्या होता है वहां पे सभी बच्चे एक कॉलम्स में खड़े होते हैं। ध्यान से देखना, एक कॉलम्स में खड़े होते हैं, एक क्षैतिज कतार होता है और एक वर्टिकली होता नहीं है वर्टिकली, लेकिन मान लिया जाता है कि वर्टिकली है, ठीक है। अब देखो हम लोग लाइन से खड़ा होते हैं, एक दो तीन चार पांच, ये बच्चा खड़ा हो गया, ये यहाँ पे खड़ा हो गया, एक यहाँ पे खड़ा हो गया, एक यहाँ पे हो गया, चार लाइन हम लोग खड़ा होकर के प्रार्थना करते हैं। मान के चलो एक लाइन में बीस बच्चा होगा, बीस चौका अस्सी बच्चा होगा, ठीक है। अब ये चार गो यहाँ पे हो गया, इधर से हम लोग देख रहे हैं तो एक दो तीन चार है, लेकिन इधर कहाँ तक है तो बीस तक है। तो इधर वाला देखेगा इधर से, इधर से, तो वो क्या कहेगा कि बीस गो है। समझ में आया? हमने यहां से देख रहे हैं तो हम लोग को चार दिखाई दे रहा है कि चार लाइन है, लेकिन कोई बंदा यहां से देखेगा तो उसको बीस गो दिखाई देगा। यहां तक समझ में आया? आ गया होगा।
तो जो भाई मेरे इधर से हम देख लिए, जो बंदा इधर से देखा वो उसको कॉलम माना, C one C two C three C four, यानी चार कॉलम है, चार कॉलम है, चार स्तंभ टाइप पे है। यानी कि जो खड़ा वाला दिखाई देवे, जो खड़ा वाला दिखाई देवे वो कॉलम्स होता है। समझ में आया? और जो सुतल होगा, पड़ल होगा, वो मेरा रो होगा, इसी को रो बोलते हैं। ये आर वन कहाँ तक था? आर वन आर ट्वेंटी तक था, बीस गो बच्चा था यहाँ तक। इधर वाला देखेगा तो वो कॉलम्स नजर आएगा, लेकिन यही वाला इधर वाला देखेगा तो ये कॉलम नजर आएगा और इधर वाला पंक्ति नजर आएगा। समझ में आया? यहाँ तक रो और कॉलम का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं क्लियर हुआ? मैट्रिक्स के फॉर्म में देखो, ये कोई मैट्रिक्स है one two three four three two one minus two one. ये देखो अभी ऑर्डर वॉर्डर कुछ नहीं बता रहे, अभी समझो केवल। तो अब बताओ यहां से कि रो कौन सा है, तो ये सुतल है, ये सुतल है, पड़ल है, ये रो हो गया, ये रो हो गया, ये रो हो गया। कितने रो? तो आर वन, आर टू और ये आर थ्री हो गया। अब पूछेगा यहां से कॉलम्स कितने हैं, तो एक कॉलम, दो कॉलम, तीन column, C one, C two, C three, यानी तीन कॉलम्स हो गया। तो रो और कॉलम का कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर हो गया। जो सुतल होगा उसको रो बोलेंगे, जो खड़ा वाला एलिमेंट होगा सामने सामने उसको कॉलम बोलेंगे। कॉलम कितना है यहाँ पे? तीन एक दो तीन गो, सीधा वाला, ये पूरा सीधा, ये कॉलम, ये कॉलम, ये कॉलम, ये रो, ये रो, ये रो। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। देखो अब यहां से आते हैं जनरल फॉर्म, आपको बताते हैं जनरल फॉर्म ऑफ मैट्रिक्स। आप लोग देख लिए general form of matrix. General form of matrix हम क्या बताएं, जनरल फॉर्म ऑफ मैट्रिक्स में हम लोग चले, ए बराबर A I J M into N हो गया था। अब देख भाई यहाँ पे इसको हम लोग मैट्रिक्स को इस रूप में हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एम इंटू एन का है उसको देखेंगे तो एम बराबर हम लोग मान लिए हैं, सॉरी जान लिए, नंबर ऑफ रो हो गया, नंबर ऑफ रोज हो गया, और एन बराबर क्या था, नंबर ऑफ कॉलम्स हो गया। तो ये हमको रोज और कॉलम्स का कॉन्सेप्ट हमको बहुत ही बेहतरीन ढंग से हम लोग पता कर लिए हैं। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, m इंटू एन क्या चीज है, यहाँ पे m इंटू एन होता है। M इंटू एन जो है यहाँ पे, इसी को ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स बोलते हैं, इसको आगे हम लोग देखेंगे। तो पहले इसको समझते हैं। आई क्या था, तो आई रो था, आईथ रो और ये जेथ कॉलम था, जेथ कॉलम्स, यानी कि आईवी पंक्ति आईवी स्तंभ है। आई बराबर यदि यहाँ पे वन ले लेंगे, आई बराबर यदि यहाँ पे वन ले लेंगे और इसको यहाँ पे ओ वन ले लेंगे तो A one one, A one two, A one three, A one कहाँ तक, एन तक, एन नंबर ऑफ इंफिनिटिव कहीं तक चल जाएंगे हम लोग, ठीक है। अब इधर से देखो तो ये दूसरा का स्टार्ट होगा, ये एम क्या था, नंबर ऑफ रो, पहल का रो हमको स्टार्ट हुआ है, दूसरा रो तो नंबर ऑफ यहाँ पे टू देंगे, तीसरा का रो तो थ्री देंगे, चौथा रो तो यहाँ पे फोर देंगे, ऐसे ही कहाँ तक आ जाएंगे हम लोग, ए एम तक कहीं पे जा सकते हैं, लेकिन पहले वन से स्टार्ट होगा इधर वाला, समझ में आया, यहाँ ध्यान में रखना। अब देखो ए टू वन ये होगा A two two, A two three, A two N तक जाएगा, ये भी कहां तक ए टू एन तक जाएगा, ये भी कहां तक A sorry A three N तक, ये ए फोर एन तक, ये कहां तक जाएगा, ये एम है, ये एन तक जाएगा, ए एम एन तक जाएगा। तो ये जो लास्ट वाला एलिमेंट होता है किसी भी मैट्रिक्स का, वही उसका क्या होता है, ऑर्डर होता है, ये भी समझ लेना। तो एम इंटू एन हो गया, ये ऑर्डर हो गया इसका। अब देखते हैं आगे, ये तो एलिमेंट समझ में आया। अब कोई पूछेगा आपको कि पहला रो, पहला रो का दूसरा एलिमेंट क्या चीज है, तो आप लोग आसानी से बताएंगे। पहला रो, पहला रो का दूसरा एलिमेंट ए वन टू यदि पूछेगा तो आप यहाँ पे ए वन टू लिखिएगा दूसरा एलिमेंट। यदि पूछ देगा तीसरा रो का, सॉरी दूसरा रो का तीसरा एलिमेंट क्या चीज है, दूसरा रो का तीसरा एलिमेंट यानी कि ए टू थ्री की बात कर रहा है, ये आप लोग समझ गए। दूसरा रो, दूसरा रो तीसरा कॉलम ये आ जाएगा, ये समझ आना। अब कोई पूछेगा ए थ्री टू की बात कहेगा तो आप क्या बोलिएगा कि तीसरा रो दूसरा कॉलम जहां पे होगा वही उसका एलिमेंट होगा, तीसरा रो दूसरा कॉलम ए थ्री टू ऐ जगह होगा। इसको थोड़ा सा देखो समझ लेते हैं मैट्रिक्स को कैसे हम लोग डिनोटेट करते हैं, कैसे हम लोग इसको लिखते हैं और कैसे एलिमेंट, एलिमेंट समझ में आ गया ना। पहले ऑर्डर समझ लो, उसके बाद हम लोग देखें ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। एकदम टेंशन में नहीं देखना है, एकदम अच्छा से, ठीक है, मन से पढ़ते रहो। Order of matrix, order of matrix में ये हम लोग देख लिए, ये हो गया, ये यहाँ पे two three four one minus two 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 minus three four हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब बताओ रो कौन सा, तो रो ये वाला समझ में आ गया, कॉलम कौन सा ये वाला। अब इसका ऑर्डर बताओ कि ऑर्डर क्या चीज है। हमने आपको बताया जितने नंबर ऑफ रो होंगे, जितने नंबर ऑफ कॉलम्स होंगे, बस दोनों का गुना कर देना है, वही उसका ऑर्डर कहलाता है। रो का आगे पहले रो, तो पहले रो वाला एक रो, दो रो, तीन रो, तो तीन रो गुना कॉलम्स क्या गो, एक गो, दो गो, तीन गो, ये पूरा एलिमेंट का कॉलम कहेंगे, तो ये तीन गो, तो थ्री इंटू थ्री। अब यहां से जो m इंटू एन था वहां पे यही इसका ऑर्डर कहलाता है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। समझ में आया? और यही यहाँ पे थ्री इंटू थ्री ऑर्डर्स का ये मैट्रिक्स हो गया। कोई पूछेगा कि इस मैट्रिक्स का ऑर्डर बताओ, तो आप थ्री इंटू थ्री एक मैट्रिक्स और देते हैं, बताइए आप लोग, वन टू वन थ्री ये कितने ऑर्डर्स का है, तो एक गो या सॉरी ये वाला देखो रो आएंगे तो ये रो दो गो तो दो गो गुना कॉलम्स कितना, एक गो दो गो दो गो, टू इंटू टू ऑर्डर्स का मैट्रिक्स है। यदि यहीं पे हम लोग दे दें टू थ्री फोर, अब बताओ ये कितने रो और कितने कॉलम्स का है, तो एक रो ई वाला, दूसर का रो, तीसर का रो, कॉलम्स तो एक गो है, तो थ्री इंटू वन का वन ऑर्डर का ये मैट्रिक्स हो गया।
थ्री इंटू
अब यहीं पे कोई दे देगा आपको two two three two three one, ये पूछेगा कितने ऑर्डर का मैट्रिक्स है, तो एक रो ये वाला, एक रो ये वाला, एक रो ये वाला, तीन गो रो तीन दे दिए, गुना कर दिए। अब कॉलम्स तो एक कॉलम्स दो कॉलम्स, तो थ्री इंटू टू। देखो एक एक एलिमेंट नहीं लेना है, पूरा एलिमेंट को ये कॉलम हो गया। एक कॉलम, कॉलम किसको बोलते हैं, जे खड़ा होगा, जे खड़ा होगा ओकरा में जितना शामिल है सब कॉलम में शामिल है। जे पारल होगा वो कितना हो जाएगा, वो उसका रो हो जाएगा, उसमें एलिमेंट जो होगा रो ऑफ एलिमेंट्स बोलेंगे उसको, ठीक है। ये हो गया क्लियर। तो ये थ्री इंटू टू ऑर्डर को आपको ज्ञान तो हो गया होगा। अब थोड़ा सा आगे हम लोग बढ़ेंगे और देखते हैं <clears throat> एलिमेंट को पहचानने के लिए आपको बताते हैं, ठीक है। देखो ये बताना A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three. अब बताइए कितने ऑर्डर्स का मैट्रिक्स है, तो ए टू थ्री देखो ये दो रो, ठीक है, क्या कॉलम, एक दो एक तीन कॉलम, टू इंटू थ्री ऑर्डर्स का ये मैट्रिक्स है। अब देखो यहीं पे यही यही चीज में टू इंटू थ्री में हम देखते हैं। अब देखो यहाँ पे रहेगा चार पाँच छ तीन दो तीन। अब यहाँ पे हम आपसे पूछेंगे ए टू थ्री का हमको ए टू थ्री एलिमेंट्स बताएं कि कौन सा है, तो आपको देखना क्या है कि टू है यहाँ पे तो दूसर का रो में जाना है, तो दूसर का रो आपका ये हो गया, ठीक है। अब देखना ये रो वाला है, इसको रो बोलते हैं, इसको कॉलम्स बोलते हैं, ठीक है, कॉलम्स। अब देखना है कि दूसर का रो में तो हम लोग यहाँ आ गए, अब तीसर का कॉलम में जाना है, तो तीसरा कॉलम में बता बोल रहा है दूसर का रो और तीसरा कॉलम, यही ना एलिमेंट आ रहा है, दूसरा रो तीसरा कॉलम, ये थोड़ी है कि जगह पड़ जाएंगे, ये तो पहल का रो में आ जाएगा, लेकिन कह क्या रहा है दूसरा रो तीसरा कॉलम, यानी कि यहाँ पे थ्री हो जाएगा। यही कॉन्सेप्ट थोड़ा सा समझा रहे थे। क्वेश्चन इसी प्रकार से थोड़ा सा रहेगा कि पूछेगा आपको ए वन थ्री बताइए, तो पहला रो पहला रो तीसरा कॉलम तीसरा कॉलम कौन सा आ रहा है, छह आ रहा है। आप लोग पहचान आसानी से कर लीजिएगा यहाँ तक, ठीक है। तो अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे यहीं पे।
मैट्रिक्स को हम लोग डिनोटेड देख लिए, किससे डिनोट करते हैं। मैट्रिक्स का हम लोग फॉर्म देख लिए, फंडामेंटल फॉर्म देख लिए, ए आई जे वाला भी देख लिए, आई क्या चीज है वहां पे वो भी देख लिए, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स भी हम लोग देख लिए, M into N order of matrix होता है। यहां तक की पूरी कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तब अब हम लोग आगे चलते हैं types of Matrix पे। कहां पे? Types of, types of matrix पे चलते हैं। Types of matrix हम लोग देखेंगे। Types of Matrix में भाई मेरे मैट्रिक्स के फॉर्म के अनुसार से उसके टाइप में बांटा गया है, उसके एलिमेंट के अनुसार से। एलिमेंट किस पे निर्भर करता है? एलिमेंट भाई मेरे उसके ऑर्डर पे निर्भर करता है। जितने ऑर्डर का मैट्रिक्स होगा उतने ऑर्डर का, सॉरी, उतना ही उसका एलिमेंट होगा। तो अब यहाँ पे पूछेगा types of matrix, मैट्रिक्स कितने प्रकार के होते हैं? तो मैट्रिक्स उसके फॉर्म के अनुसार से होगा। जैसे कि पहला चीज देखो, पहला, पहला में आ जाते हैं रो मैट्रिक्स, सॉरी हाँ रो मैट्रिक्स। रो मैट्रिक्स इसको हिंदी में पंक्ति आव्यूह भी बोलते हैं, पंक्ति आव्यूह। अब ये होता क्या चीज है, ये नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। What is row matrix? A matrix in which there is only one row, only one row, केवल एक रो होगा, केवल एक रो होगा, यानी कि रो एक होगा, कॉलम्स कितना भी हो सकते हैं, वन थ्री फोर फाइव। ये कितने ऑर्डर का मैट्रिक्स है पहले ये बताओ। हमने रो मैट्रिक्स का डेफिनेशन बोला। What is row matrix? Row matrix is a matrix in which there is only one row is called row matrix. Row matrix तो केवल आर वन होना चाहिए, आर टू यहाँ पे ना कि दो और तीन, तो ये दो को रो हो जाता है, ये नहीं होता रो मैट्रिक्स। अब यहाँ पे देखो ये ऑर्डर कितने का, तो एक तो होगा, एक होगा, और यहाँ पे देखो ये कितना है, एक दो तीन चार, चार का हो जाएगा। यानी इसमें फॉर्म में हम लोग बोल सकते हैं कि ए बराबर, देखना यही चीज पूछेगा, A I J M into N where M is equal to one होगा, N not is equal to one होगा, ठीक है। N not equal to नहीं, वन हो भी सकता है, यानी N is equals and greater than, N is equals and greater than, greater than, greater than one होगा। देखना एम का मान वन भी हो सकता है, ये बोलेगा कि ए वन ये है, अब ये केवल कौन सा होगा, तो ये भी आपका वन इंटू वन का हो गया, तो वन इंटू वन का हो गया, तो ये रो मैट्रिक्स भी होगा, ये कॉलम मैट्रिक्स भी होगा, लेकिन इसको केवल ग्रेटर होना चाहिए। एम बराबर वन होगा, N not is equal to one होगा, तब आपका रो मैट्रिक्स कहलाएगा।
एम का मान वन होना चाहिए, रो एक ही हो, रो एक ही हो, रो एक ही हो, कॉलम्स कितना भी बढ़ते चल जाए, कितना ही बढ़ते चल जाए, कॉलम्स कितना भी बढ़ते चल जाए, रो आपका एक ही होना चाहिए। ये हो गया रो मैट्रिक्स, समझ में आया? रो मतलब पंक्ति, एक ही क्षैतिज होना चाहिए, कॉलम्स कितना भी हो जाए। ये देखो सी वन था, सी टू था, सी थ्री था, सी फोर था, और लेकर के चल जाता आगे, लेकिन रो में बदलाव नहीं करना है, केवल आर वन ही वहां रहना है। समझ में आ गया? देखो दूसरा चीज अब इसी में देखते हैं। पहला हो गया रो मैट्रिक्स, दूसरा देख लेते हैं कॉलम मैट्रिक्स। दूसरा इसी में देख लेते हैं कॉलम मैट्रिक्स, इसको स्तंभ आव्यूह बोला जाता है। अब कॉलम मैट्रिक्स का क्या चीज होता है? What is column matrix? Column matrix is a matrix in which there is only one columns, केवल एक कॉलम्स हो। अब देखो कॉलम्स की बात आ गई तो रो कितना भी ले जा सकते हो, का स्तंभ बनाना है हमको, ये वन हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, सिक्स हो गया, कॉलम्स एक ही हो, रो आपका बदल सकता है, R one, R two, R three, R four, R N तक जा सकता है, लेकिन यहाँ पे केवल सी वन ही रहना चाहिए। ये कितने ऑर्डर का हो गया? तो फोर इंटू वन ऑर्डर का हो गया, यानी एम बराबर, एम बराबर, sorry M not is equal to N, but N बराबर वन होना चाहिए। क्वेश्चन देखो कैसे पूछेगा ऑब्जेक्टिव, बोल देगा following form of the column matrix in in which n is equal to n is equal to one, n not is equal to one, n बराबर जीरो, n और तीसरा में चौथा में दे देगा, इनमें से कोई नहीं। तो जब n बराबर वन होगा तब एक कॉलम मैट्रिक्स होगा, जब m बराबर वन होगा तो वो आपका रो मैट्रिक्स होगा। ठीक है, इतना बढ़िया कॉन्सेप्ट कहीं नहीं मिलेगा भाई, कहीं खोज लो, कहीं खोज लो, नहीं मिलेगा। एकदम बेसिक से आपको बता रहे हैं, ठीक है, एकदम बच्चा वाला बउआ वाला कॉन्सेप्ट। कॉलम मैट्रिक्स का भी कॉन्सेप्ट हो गया, बस आपका रो एक होना है, सॉरी रो नहीं कॉलम एक होना चाहिए, वन थ्री फोर, रो कितना भी बढ़ते चल जाए कोई दिक्कत नहीं। ये हो गया आपका कौन सा कॉलम मैट्रिक्स हो गया। अब आगे देखते हैं इसी में रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स, आयत आव्यूह। अब देखो इसको थोड़ा सा, rectangular matrix is a matrix in which number of row and number of columns are not equal. यदि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम्स नहीं इक्वल होगा वही मेरा रेक्टेंगुलर, जिसको डिफिनेशन लिखना होगा लिखते रहेगा, हम बोल दे रहे हैं। अब देखो, और इसी में कितना था, तीसरा था ना, और एक चौथा आ जाते हैं स्क्वायर मैट्रिक्स, दोनों को देख लेते हैं।
स्क्वायर मैट्रिक्स। अब देखो इसमें हम one three four two one two, इसमें नंबर ऑफ रो कितना, दो, नंबर ऑफ कॉलम एक दो तीन, टू इंटू थ्री ऑर्डर का हो गया। नंबर ऑफ रो और कॉलम इक्वल नहीं होना चाहिए, यही मेरा कौन सा हो गया, M not is equal to one, यही आपका रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स यानी कि आयत आव्यूह हो गया। यहीं पे जस्ट अपोजिट, जैसे ही एम बराबर एन हो जाएगा, एम बराबर एन हो जाएगा, यानी कि one two two two, two into two order का हो गया, ये आपका स्क्वायर मैट्रिक्स हो गया। यानी कि the definition of a rectangular matrix is a, what is rectangular matrix? The rectangular matrix is a matrix in which there is, in which they, in which the number of, uh, columns and number of row, the number of columns and number of row is, uh, not is equal to, ठीक है, is not equal. और यहाँ पे देखेंगे तो क्या हो जाएगा, a square matrix is a matrix in which number of columns and number of, uh, row is equal, then that matrix is called a square matrix. जब number, when the number of columns and number of matrix, sorry, row is equal, then that matrix is called a square matrix. When the number of, uh, row and number of columns is not equal, then that matrix is called rectangular matrix. यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब आगे चलते हैं, इसमें चार तक हो गया, अब पांचवा में देख लेते हैं। अब आ गया पांचवा, और पांचवा है भाई मेरे identity matrix. Identity matrix, identity matrix का मतलब तत्समक आव्यूह, तत्समक आव्यूह। देखो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता क्या चीज है, थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं, मार्कर दे लेते हैं। आइडेंटिटी मैट्रिक्स ये होता क्या चीज है उसको समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है कि इन अ स्क्वायर मैट्रिक्स, लिख, लिखना नहीं है, देखो समझना है, लिख करके हम लोग कुछ कर नहीं सकते, समझ करके हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। तो in a square matrix the leading diagonal of a matrix is one and other elements of matrix is zero is called identity matrix. Leading diagonal या इसी को प्रिंसिपल डायगोनल के नाम से भी जाना जाता है। जब मैट्रिक्स में लीडिंग डायगोनल या प्रिंसिपल डायगोनल वन होगा, वो मैट्रिक्स आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स कहलाएगा, तत्समक आव्यूह कहलाता है। आप इसका डिफिनेशन भी लिख सकते हैं। A square matrix, in a square matrix the leading diagonal of a matrix is equal to one and other elements is zero, then that matrix is called identity matrix. यहां तक का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। ये हो गया आपका कौन सा आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया। इसी में जस्ट एक और मैट्रिक्स आ जाता है छठा, इसी से रिलेटेड है स्केलर मैट्रिक्स। देखो रिलेटेड वाला देख लो, स्केलर मैट्रिक्स। इसमें क्या होता है कि in a In a square matrix the leading diagonal, the leading diagonal, the leading diagonal या principal diagonal of a matrix is same, is equal, किसके इक्वल? ये नहीं, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा होना चाहिए इसका प्रिंसिपल डायगोनल। प्रिंसिपल डायगोनल एक से ज्यादा होगा तब वह सेम होना चाहिए, तब वह स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है, अदिश आव्यूह कहलाता है। समझ में आया? देखो आइडेंटिटी में क्या हुआ था, इसमें वन केवल रहना चाहिए लीडिंग डायगोनल, इसमें प्रिंसिपल डायगोनल केवल वन से ज्यादा रहना चाहिए, या तो टू दो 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 सेम रहे, तीन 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 सेम रहे, चार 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 सेम रहे, पांच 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 सेम रहे, लेकिन यहाँ पे एलिमेंट जो है वो जीरो रहना चाहिए, तब ये हो गया स्केलर मैट्रिक्स। ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स तत्समक आव्यूह भी हो गया। अब हम थोड़ा सा इसमें आगे चलते हैं और आगे का कॉन्सेप्ट देखते हैं, और आगे का एक और मैट्रिक्स जो है यहाँ पे उसको देख लेते हैं। तो स्केलर मैट्रिक्स, और स्केलर मैट्रिक्स में इसी में क्या था कि बस ये इस प्रिंसिपल डायगोनल इसका थ्री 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 ऑल एलिमेंट्स जो होगा वो जीरो, यानी कि एक से ज्यादा हो जाना चाहिए और पूरा एलिमेंट जीरो हो जाना चाहिए, वो आपका स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है। इसी में देखो आइडेंटिटी मैट्रिक्स को हम लोग यूनिट मैट्रिक्स भी हम लोग बोल सकते हैं, unit matrix, it is also called unit matrix भी हमको बोल सकते हैं, या इसको डायगोनल मैट्रिक्स भी हम लोग बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखते हैं डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, एक और कॉन्सेप्ट डायगोनल मैट्रिक्स, एक और है यहाँ पे डायगोनल मैट्रिक्स सतमा, डायगोनल मैट्रिक्स विकर्ण आव्यूह। देखो यहाँ पे क्या कहता है, डेफिनेशन मेन रखना है, इसमें एक एलिमेंट, दो एलिमेंट और देखो तीसरा एलिमेंट यहाँ पे ये, यानी कि इसमें डायगोनल दो मौजूद रहे, तीसरा का जीरो हो सकता है, दो को इसका डायगोनल जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी सब एलिमेंट जीरो होना चाहिए।
concept नहीं रटना।
समझ में आया? ये दो गो देखो, ये दो गो आपका मौजूद है, तीसरा का यहाँ पे चार ये हो सकता है, यानी कि एक ही एलिमेंट छटकना चाहिए, या तो यहाँ पे जीरो, दो गो यहाँ जीरो हो जाएगा, डायगोनल नहीं होगा। क्लियर? देखो जैसे मैं एक, एक बार आओ, देखो चार हो गया, तीन हो गया, दो हो गया, जीरो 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 जीरो, ये हो गया डायगोनल आपका हो गया डायगोनल मैट्रिक्स। या यहाँ पे देख लो चार दो चार zero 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 zero, ये आपका कौन सा डायगोनल का है कि दो गो एलिमेंट मौजूद है, तीसरा का एक ही गुना जीरो है। यदि यहाँ पे एक और जीरो रहता ये डायगोनल मैट्रिक्स नहीं होता। ये हो गया डायगोनल का कॉन्सेप्ट। अब देख लेते हैं थोड़ा सा जीरो मैट्रिक्स, तो उसमें कुछ देखना नहीं है, जिसका पूरा एलिमेंट जीरो होगा वो जीरो मैट्रिक्स होता है। एक बात और, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को भाई मेरे हम लोग आई से डिनोट करते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को आई से डिनोट करते हैं, आई वन या आई टू ऐसे डिनोट करते जाते हैं, ठीक है। एक आता है जीरो मैट्रिक्स, उसको देख लेते हैं। जीरो मैट्रिक्स जिसका पूरा एलिमेंट जीरो हो, पूरा element zero, two into two matrix का या टू इंटू टू ऑर्डर का है। तो यहां तक आपका पूरा क्लियर हो गया होगा। जीरो मैट्रिक्स शून्य आव्यूह जिसको बोलते हैं, शून्य आव्यूह बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपका types of Matrix का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया भाई मेरे। अब यहां से थोड़ा सा एक और कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स, और उस पे एक क्वेश्चन आपको बना देते हैं, और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन का सीरीज आएगा नेक्स्ट वीडियो आपका। Equality of matrix, matrix equal कब होता है? मैट्रिक्स इक्वल कब होता है? जब उसका order of matrix, order of matrix, matrix का कोटि, order of matrix is equal होगा। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स जब इक्वल होगा तब वो मैट्रिक्स आपका इक्वल होगा। दूसरा चीज इसमें हो जाता है corresponding elements, corresponding elements are equal. जब उसका कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल हो जाएगा, जैसे देखो एग्जाम्पल, अब यहाँ पे दो है, चार है, थ्री है, फोर है, एक्स वाई जेड पी है। अब यहां से ये भी टू इंटू टू ऑर्डर का, ये भी टू इंटू टू ऑर्डर का। अब बोल रहा है कि दोनों मैट्रिक्स इक्वल है तो क्या होगा, इसका एलिमेंट बराबर होगा, जहां एक्स होगा उस पोजीशन वाला एक्स का मान होगा x is equal to two, y is equal to four, y is equal to four, z is equal to three, z is equal to three, p is equal to four. यही है इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को दनादन शेयर कीजिए, आप लोग के लिए हमेशा तैयार है, बस आपका सपोर्ट चाहिए। थैंक यू मेरे दोस्त, जय हिंद मेरे भाई।